नमस्कार दोस्तों, मैं MAYUR SURYAVANSHI आपका एक बार फिर स्वागत करता हूं आप ही के चैनल Suryavanshi Academy पर। दोस्तों, आज हम पढ़ने वाले हैं भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के विषय में। इतिहास विषय में भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन से बहुत सारे प्रश्न बनते हैं। दोस्तों, एक खास बात यह है इस टॉपिक की कि mppsc जैसी एग्जाम्स में यहाँ से इतिहास के सेगमेंट में लगभग पाँच से छः प्रश्न पूछ लिए जाते हैं। अगर एमपीएसआई या पीईबी की एग्ज़ाम की बात की जाए तो यहाँ से इतिहास के विषय से अगर प्रश्न पूछे जाते हैं तो अधिकांशतः प्रश्न आधुनिक भारत के इस स्वतंत्रता आंदोलन वाले सेगमेंट से ही पूछे जाते हैं। इस राष्ट्रीय आंदोलन की शुरुआत के विषय में अगर मैं आपको कुछ बताऊं तो हम इसको तीन चरणों में अलग-अलग पढ़ने वाले हैं और इसके बाद कई छोटे वीडियो के माध्यम से डिटेल में भी इसको पढ़ने वाले हैं। तीन चरण इसके कुछ इस प्रकार से होंगे कि राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना 1885 में हुई और यहाँ से इसका पहला चरण चलेगा 1905 तक। 1905 में बंगाल विभाजन होगा और उसके बाद से हम इसका दूसरा चरण पढ़ेंगे 1905 से लेकर 1919 तक। 1919 से 1947 भारत की आज़ादी तक के सेगमेंट को हम पढ़ेंगे और ये सबसे महत्वपूर्ण सेगमेंट होगा। तो दोस्तों, क्लास को स्टार्ट करते हैं। अगर बात की जाए भारतीय राष्ट्रवाद के उदय में सहायक तत्वों की, तो 1857 में ऐसे बहुत सारे तत्व हैं जिनसे भारतीय राष्ट्रवाद का उदय हुआ। सर्वप्रथम प्राच्य शिक्षा एवं संस्कृति ने राष्ट्रवाद की भावना को जगाने में महत्वपूर्ण योगदान और भूमिका का निर्वहन किया। 1833 ईस्वी में अंग्रेजी शिक्षा को शिक्षा का माध्यम बनाया गया। पश्चिमी देशों के साथ संबंध, प्राच्य साहित्य, विज्ञान, इतिहास एवं दर्शन के अध्ययन से भारतीयों को भारत में प्रचलित कुप्रथाओं के बारे में जानकारी हुई, साथ ही उनमें राष्ट्रवाद की भावना भी जागी। अगर बात की जाए समाचार पत्रों की, तो समाचार पत्रों एवं प्रेस का राष्ट्रवाद के उदय में महत्वपूर्ण योगदान रहा है। भारत में राजा राम मोहन राय ने राष्ट्रीय प्रेस की नींव डाली। उन्होंने संवाद कौमुदी बंगला और मिराज उल अखबार फारसी जैसे पत्रों का संपादन भी किया। राजनीतिक जागरण की दिशा में प्रथम प्रयास 1859 ईस्वी में राष्ट्रवाद की भावना से ओतप्रोत सोम प्रकाश का संपादन ईश्वरचंद्र विद्यासागर ने किया। इसके अतिरिक्त बंगदूत, अमृत बाजार पत्रिका, Kesari, Hind, Pioneer, Maratha, Indian Mirror आदि ने ब्रिटिश हुकूमत की गलत नीतियों की आलोचना कर भारत में राष्ट्रवाद की भावना को जगाया। अगर भारतीय साहित्य की बात की जाए तो हिंदी साहित्य के पितामह कहे जाने वाले भारतेंदु हरिश्चंद्र ने 1876 ईस्वी में लिखे अपने नाटक भारत दुर्दशा में अंग्रेजों की भारत के प्रति आक्रामक नीति का उल्लेख किया। इस क्षेत्र में हरिश्चंद्र के अतिरिक्त प्रताप नारायण मिश्र, बालकृष्ण भट्ट, बद्री नारायण चौधरी भी आते हैं, जिनकी रचनाएं देश प्रेम की भावना से ओतप्रोत थीं। अन्य भाषाओं जैसे उर्दू साहित्य में मोहम्मद हुसैन, अल्ताफ हुसैन आदि की रचनाएं, बंगाल के बंकिम चंद्र चटर्जी और मराठा में चिपलूकर बंधुओं, गुजरात में नर्मदा, ताप्ती में सुब्रमण्यम भारती आदि की रचनाओं से देश प्रेम की भावना मिलती है।
अगर आर्थिक शोषण की बात की जाए तो आर्थिक शोषण का भी राष्ट्रवाद को जगाने में महत्वपूर्ण योगदान रहा है। दादा भाई नौरोजी ने धन निष्कासन के सिद्धांत को समझाकर अंग्रेजों के शोषण तंत्र की पोल खोल दी। अंग्रेजों की भारत विदेशी आर्थिक नीति ने भारतीयों के मन में विदेशी राज्य के प्रति नफरत और स्वदेशी माल एवं राज्य के प्रति प्रेम को जगाया। भारत के आर्थिक शोषण की पराकाष्ठा में लॉर्ड लिटन के शासनकाल में देखने को मिलती है। अगर सोचा जाए राजनीतिक एकीकरण का जो अभाव था उसने किस हद तक भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन को तेज किया, तो मुगल सम्राट औरंगजेब के बाद भारतीय सीमा छिन्न भिन्न हो गई थी, पर अंग्रेजी साम्राज्य की स्थापना से भारत में राजनीतिक एकीकरण पुनः हुआ और इस एकीकरण ने राष्ट्रवाद की भावना को पुनः जन्म दिया। तीव्र परिवहन तथा संचार साधनों में रेल, डाक व तार आदि के विकास ने ही भारत में राष्ट्रवाद की जड़ को मजबूत किया। रेलवे ने इसके मुख्य भूमिका निर्वहन किया। इस प्रकार से बात करें कि रेलवे ने भारत में राष्ट्रवाद को जन्म तो नहीं दिया, परंतु एक आंशिक भूमिका जरूर निभाई। रेलवे भारत के लिए वह कार्य कर गई जो बड़े-बड़े वंशों ने पहले कभी नहीं किया। जो अकबर अपनी दयशीलता व टीपू अपनी उग्रता द्वारा नहीं कर सका, वे भारत में एक राष्ट्र नहीं बना सके, परंतु रेलवे ने भारत को एक राष्ट्र बना दिया। यहीं अगर बौद्धिक पुनर्जागरण के विषय में सोचा जाए तो राष्ट्रवाद के उदय में एक अहम भूमिका बौद्धिक पुनर्जागरण ने निभाई। राजा राममोहन राय, स्वामी विवेकानंद, दयानंद सरस्वती आदि ऐसे भारतीय हैं जिनको अगर हम पढ़ते हैं तो देखते हैं कि स्वदेशी राज्य सर्वोपरि एवं सर्वोत्तम होता है। इस प्रकार के विचार हमें मिल जाते हैं। स्वामी रामतीर्थ ने कहा है कि मैं सशरीर भारत हूँ और सारा भारत मेरा शरीर। इस प्रकार से बौद्धिक पुनर्जागरण ने राष्ट्रवाद को बढ़ावा दिया। यूरोपीय विद्वान sir William Jones, Monier William, Max Muller, Roth, Samuelson, MacDonald आदि ने कई शोधों द्वारा भारत की प्राचीन सांस्कृतिक धरोहर से हमारा परिचय कराया और निश्चित रूप से इससे भारतीयों के मन में हीन भावना गायब हुई। उनमें आत्मसम्मान एवं आत्मविश्वास जागा। उनके अंदर देशभक्ति एवं राष्ट्र भावना का प्रोत्साहन भी हुआ, जिससे राष्ट्रवाद की भावना फिर प्रगाढ़ हुई। अंग्रेजों द्वारा भारतीयों के प्रति हर जगह सेना, उद्योग, सरकारी नौकरियों एवं आर्थिक क्षेत्रों में अपनाई जाने वाली भेदभावपूर्ण नीति से भी राष्ट्रवाद को जन्म मिला। लिटन के प्रतिक्रियावादी कार्यों जैसे दिल्ली दरबार, vernacular press act, arms act, ICC परीक्षाओं की आयु को 21 से घटाकर 19 वर्ष कर देना, द्वितीय आंग्ल अफगान युद्ध आदि ने राष्ट्रवाद के उदय में मार्ग को बहुत मजबूत किया। अब अगर बात कर ली जाए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से पूर्व की स्थिति की, तो भारत में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से पूर्व की स्थिति कुछ इस प्रकार थी कि एक मार्च 1883 को ह्यूम ने कोलकाता विश्वविद्यालय में स्नातकों के नाम एक पत्र लिखा, जिसमें उन्होंने सबसे मिलजुल कर स्वाधीनता के लिए प्रयत्न करने की अपील की। इस अपील का शिक्षित भारतीयों पर अच्छा प्रभाव पड़ा। वे एक अखिल भारतीय संगठन की आवश्यकता महसूस करने लगे। इस दिशा में निश्चित रूप से पहला कदम सितंबर 1884 में उठाया गया। अब बात कर ली जाए अखिल भारतीय कांग्रेस की स्थापना से पहले की, तो 1883 में ए ओ ह्यूम साहब ने कोलकाता में एक विश्वविद्यालय में एक भाषण दिया और इसमें युवाओं से अपील की कि वे भारत के स्वतंत्रता संग्राम में हिस्सा लें और भारत को स्वतंत्र कराने के प्रयास करें। और उन्होंने इस प्रकार की कमी को देखा कि यहाँ पर एक संगठन की कमी है, तो उन्होंने 1885 में अखिल भारतीय कांग्रेस की स्थापना की। इस प्रकार हम देखते हैं कि भारत के पास एक कांग्रेस जैसे राजनीतिक संगठन की स्थापना हो जाती है। इसके विषय में एक बृहद लेक्चर बनाया जाएगा, आप उसमें अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। अब अगर बात करें भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन की, तो आगे के सेगमेंट में अब क्या होता है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना से स्वतंत्रता के प्रथम चरण की शुरुआत होती है और इस टॉपिक को नेक्स्ट वीडियो के माध्यम से हम समझेंगे। तो जुड़े रहिए हमारे साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।